नमस्कार, ये है the current affairs prime time और आप देख रहे हैं द current affairs शो और मैं हूं कुश। आइए देखते हैं आज की पहली सुर्खी। हरियाणा सरकार ने कल्याणकारी कार्यक्रमों के कुशल और प्रभावी कार्यान्वयन की सुनिश्चित करने के उद्देश्य से आंध्र प्रदेश की जनसंख्या का एक केंद्रीकृत डेटाबेस के संकलन में सहायता के लिए आंध्र प्रदेश के साथ एक एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। अगर इस एमओयू की बात करें या इस, इस सुर्खी की बात करें तो एक ऐसा ही डेटाबेस आंध्र प्रदेश के साथ है और साथ ही साथ इसका जो अहम मकसद है वो है समाज सुधार कार्यक्रमों को आगे बढ़ाना। अगली सुर्खी, बिहार कैबिनेट ने राज्य की सभी न्यायिक सेवाओं में 50 फीसद आरक्षण देने के प्रस्ताव को 27 दिसंबर 2016 को मंजूरी दे दी है। अगर इस सुर्खी की बात करें तो ये जो रिजर्वेशन होगा वो सुपीरियर जुडिशियल सर्विसेज और सबॉर्डिनेट दोनों में किया जाएगा। अगर इस इस रिजर्वेशन को हम बांटें तो करीब 21 परसेंट जो जाएगा वो जाएगा ई बी सीज़ को, जो है एक्स्ट्रा बैकवर्ड क्लासेस, फिर ओ बी सीज़ को 12 परसेंट, एस सीज़ को 16 परसेंट और एस टी को जाएगा 1 परसेंट रिजर्वेशन। अगली सुर्खी, भारत में मॉरिशस के उच्चायुक्त जगदीश्वर गोवर्धन ने कल एक प्रेस सम्मेलन बताया कि विश्व भोजपुरी सम्मेलन 29 दिसंबर 2016 से 1 जनवरी 2017 तक उत्तर प्रदेश के वाराणसी में आयोजित किया जाएगा, जिसमें 18 से अधिक देश शामिल होंगे। इस समारोह में भोजपुरी रत्न, वर्ल्ड भोजपुरी कर्मयोगी अवार्ड भी दिए जाएंगे, जो दिए जाएंगे मॉरिशस के प्रधानमंत्री अनिरुद्ध जुगनौथ, एमपी मनोज तिवारी और बॉलीवुड एक्टर अमिताभ बच्चन को। अगली सुर्खी, दरा समुदाय के बीच डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय एम ई I T Y ने अखिल भारतीय व्यापारी परिसंघ सी ए I T के साथ टीम अप करने का फैसला किया है। अगर इस सुर्खी की बात करें तो करीब करीब एक करोड़ शॉपकीपर्स को हजार टाउन्स में सिखाया जाएगा, ट्रेन किया जाएगा डिजिटल पेमेंट्स में। अगली सुर्खी, देश भर में ऋणदाता शाखाओं से किसानों को डेयरी लोन उपलब्ध कराने के लिए राज्य संचालित बैंक, बैंक ऑफ बड़ौदा और हेरिटेज फूड्स लिमिटेड ने एक सहमति ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। अगर हम बात करें हेरिटेज फूड्स की तो वो वो मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स की सेल में आ, के बिजनेस में एक अग्रणी कंपनी है। अगली सुर्खी, निजी क्षेत्र के लक्ष्मी विलास बैंक ने घरेलू या अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चार दशमलव दो पाँच करोड़ शेयर जारी करके पाँच सौ निन्यानवे दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए का एकत्र करने के लिए एक क्यूआईपी लॉन्च किया है। अगर हम क्यूआईपी की बात करें तो क्यूआईपी का फुल फॉर्म है क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल पेमेंट और इसके अंतर्गत ये होता है कि कोई भी लिस्टेड कंपनी वो अपने इक्विटी शेयर्स, अपने पार्टली या टोटली कन्वर्टेबल शेयर्स को कन्वर्ट कर सकती है इक्विटी शेयर्स में और दे सकती है एक क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर को। अब सवाल ये उठा कि सर क्यूआईबी क्या है? अगर हम बात करें क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर की तो ऐसी कोई भी संस्था, ऐसा कोई भी निवेशक जिसे माना जाता है कि वो एक्सपर्ट है निवेश करने में और एक हालात जानने में कैपिटल मार्केट की। अगली सुर्खी, कोका कोला इंडिया ने बॉलीवुड अभिनेता रणवीर सिंह को अपने थम्स अप ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है। इन्होंने रिप्लेस किया है सलमान खान को। अगली सुर्खी, डार्क मैटर पर प्रकाश डालने में महत्वपूर्ण योगदान देने वाली प्रसिद्ध अमेरिकी खगोल शास्त्री वेरा रूबिन का रविवार को निधन हो गया है। वो अट्ठासी वर्ष की थी। आइए देखते हैं अगली सुर्खी। पूर्व नंबर वन टेनिस खिलाड़ी और 2008 फ्रेंच ओपन की विजेता सर्बिया की 29 वर्षीय एना इवानोविक ने बुधवार को फेसबुक पर लाइव जाकर पेशेवर टेनिस से संन्यास की घोषणा की है। आइए देखते हैं इन हेडलाइंस का एक रिकैप। नागरिक डेटाबेस बनाने के लिए हरियाणा ने आंध्र प्रदेश के साथ एमओयू साइन किया है। बिहार कैबिनेट ने सभी न्यायिक सेवाओं में 50 परसेंट आरक्षण की मंजूरी दी है। विश्व भोजपुरी सम्मेलन वाराणसी में शुरू हुआ। डिजिटल भुगतान रिटेल व्यापारियों के प्रशिक्षण हेतु आईटी मंत्रालय ने कैट के साथ टीम अप किया है। किसानों को डेयरी लोन उपलब्ध कराने के लिए बैंक ऑफ बड़ौदा ने एचएफएल के साथ एमओयू साइन किया। 600 करोड़ रुपए जुटाने के लिए लक्ष्मी विलास बैंक ने क्यूआईपी जारी किया है। रणवीर सिंह थम्स अप के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। प्रसिद्ध अमेरिकी खगोलशास्त्री वेरा रूबिन का निधन हो गया है। एना इवानोविक ने टेनिस से संन्यास की घोषणा की है। अब देखते हैं इन्हीं हेडलाइंस पर हमारा क्विज। नागरिकों का डेटाबेस तैयार करने के लिए हाल ही में किन दो राज्यों ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? उत्तर यहाँ पर है हरियाणा और आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न, विश्व भोजपुरी सम्मेलन 2016 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? उत्तर है बनारस, उत्तर प्रदेश। अगला सवाल, देश भर में ऋणदाता की शाखाओं से किसानों को डेयरी लोन उपलब्ध कराने के लिए किस संगठन ने बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ साझेदारी की है? उत्तर है यहाँ पर हेरिटेज फूड्स लिमिटेड या एचएफएल। अगला प्रश्न, कोका कोला के थम्स अप ब्रांड का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? उत्तर यहाँ पर है रणवीर सिंह। आगे बढ़ते हैं, 600 करोड़ रुपए जुटाने के लिए हाल ही में किस बैंक ने क्यूआईपी जारी किया है? उत्तर यहाँ पर है लक्ष्मी विलास बैंक। अगला प्रश्न, अब आंसर्स और हमारे विनर्स आचार्य देवव्रत, मेनका गांधी, अस्थाना उत्तर प्रदेश। विनर्स हैं तृप्ति गुप्ता, कल्पना शाह और भावना आर्या। अब बारी हमारे कैट क्विज की। आधार आधारित व्यापारी भुगतान पहल को आगे बढ़ाने के लिए एसबीआई ने हाल ही में किस गांव को गोद लिया है? अगला प्रश्न, अखिलेश यादव वर्तमान में निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं? अगला प्रश्न, भारत में दुकानें खोलने के लिए इरडा ने कितनी कंपनियों को तीन आवेदन को आर थ्री आवेदन की मंजूरी दी है? और आखिरी प्रश्न, खेल के सबसे छोटे प्रारूप सिक्स रेड स्नूकर में राष्ट्रीय खिताब जीतकर किस खिलाड़ी ने वर्ष का शानदार समापन किया है? तो ये थे हमारे चार सवाल। कम से कम समय में अधिक से अधिक सुर्खियां और आप सबको आने वाले वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं।